हेलो फ्रेंट्स चैमाददी कैसे हैं आप सभी आशा करती हूं आप सभी का मेरे चैनल पर और आप लोगे मूँ में क्यों लटकाया हुआ है तो यहां पे नो बहुत ठंडी लग रही है हवा और फिर मेरा गलक राब हो जाता है इसलिए और अभी शाम का टाइम यह देखिए दूप कहां से कहां जा चुकी है सुरेदेव जी बस छपने वाले हैं मतलब छिपने वाले हैं और हम जा रहे हरी घास लेने चेतन भी आ गया था स्कूल से तो इसने बोला ममी सुबा सुपका घास लाओगे की हरा इसलिए हम दोनों चलते हैं अभी और आप चलो मैं निकालत हूं और आप इकठा करते रहे ना तो फिर हम दोनों सुगा सुबा जब होगी तो सुपका घास लेने आगे तो मैंने बोला चल ठीक है उसके लिए जा रहे और ठंड बहुत जादा होगी है सची में बहुत ही जादा मेरी तो ना आंखे एकदम से लाल हो जाती है जब भी इ यह सौल में और यह रहा हमारा रास्ता इससे हमने जाना है और आज हमने हरी घास क्या लानी है त्यामबल का घास लाएंगे और यहां से चलते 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 हम बस पहुंचने वाले हमारी जो घासनिया ज्यादा दूर नहीं है घास भी ज्यादा दूर नहीं है और यह देखि दूप बिल्कूल जाने वाली है अब और जहां पर ये टॉप में दूप जाग गई है वहां के हैं वो निव फैशन डिजाइनर लता टेलर जिनका मैंने जिक्र किया था आप लोगों से मिलाया भी था उस तिन वीडियो में तो वस वहीं के हैं कि देखिए उनका गाउं दिख हाते हूं ये देखिए ये ये रहा ये रहा इनका गाउं तो वस एक दार इधर को और एक हम इधर को और ये रहे लोगों के घर और ये दार्ला घाट की अंबुजा फैक्टरी तो हमने जाना है कहां हम इस साइड से जाएंगे और पक्षी यहां बेचे चार है क्योंकि शाम शाम के टाइम को पक्षी भी अपने घर को लोट करके आते हैं आदमी तो आदमी पक्षी भी लोट करके आते हैं यहां से इतना खराब रास्ता है कि ये थोड़ा सा पैर यहां से फिसला तो नीचे खाई बहुत गहरी है इसका कोई अंदाजा नहीं है कितनी गहरी है फाइनली हम पहुंच गे जहां पर हमने जाना था लोगों की घर चमक रहे हैं सामने हम पहुंच गे यहां पर और यह रहा वो त्यम्बल का पेड़ इस से निकालना है हमने घास चेतना आपने निकालना ही मैंने अच्छा देखो हमेशा यही बोलता है मैंने निकालना मैंने निचे लगाऊंगा बही आप चड़ जाओ ममा मैं चड़ूंगा आपने नहीं चड़ना तो छोटा सा पेड़ है ज्यादा उंचा नहीं है क्योंकि आप लोग बोलते भी हो कि चेतन को उंचे पेड में मत चड़ा नहीं यह देखिए यह पेड और यह त्यांबल का पेड इससे ले जाएंगे हरीपतियां सुभा के लिए और यह लगा चड़ने अब आराम से चड़ियो वही कि कलाकार हमारा अराम से चड़ बिटा तो यह देखिए यह चड़ गया और मैंने इसको पकड़ानी है यह अब ले रहाम रहाम साथ चीनना ठीगे देखो इसको अपने ब्लोटूथ की पड़ी है और निकाल ले तो फिर फिर करते ही कठा है न आप ने करना है कठा है हां मैं ने करना और यह रहे यहां से प्यारे प्यारे से लोगों के घर यह देखिए मैं द्राटी लेकर करके आयूं कि यह बहुत लंबा लंबा है हमें चोटा चोटा करके ले जाना है बस पतियां पतियां सी और यह निकाल दिया चेतन ने घास उपर से पेड से और मैं इसको इकठा कर जीए हूं पत्ते पत्ते जैसे क्यूंकि अगर इसके अंधेरा भी हो ही रहा होने वाला है बस तो फटाफट से में इसको इकठा कर लूँगी फिर हम चलते हैं घर की तरफ और हमें यहां पे ना मतलब अंधेरा हो ही गया था जब तक हमने इसकी पतियां निकाली इकठी की फिर बांदा तो मुझे चेतन वो रहा था कि मम्मा जल ने दबान यहां तो अब यहां आगगा ही तरा तो इस चाहँ अंधेरा हो गया था मैं ये फिरच की नहीं पास मैंने लकड़ी जएदीं तो घूर्डी पीछे मुझें आधीरा हो गया था और चेतन पिछे मीचचे ता हमने एक ही रहती हैं इसकी आचपास मैं लकलaggi या कि अब हम चल पड़ते हैं क्योंकि घर में जाना है और परेघ़ भाशो को गहस भी डाली है और गहले कि तो हमने सुबा देना है जब भार दूप में बान देंगे तब तो अभी तो इसको रख देंगे पर अभी और काम भी तो करने पड़ेंगे घर में जा करके खाना बनाना पड़ेगा और ही दिखिए फिर हम चल पड़े थे उपर उपर की तरफ यनके घर की तरफ और घर में आने के बाद में यहां पर मैं बना रही हू चावल बट मैं इनको पहले तड़का लगाऊंगी थोड़ा सा क्योंकि चावल हमें ना किसी को भी शूटनी हो रहे हैं आजकल तो इसमें जीरा और अजवायन थोड़ी सी चुटकी बरहल दी और इसको जो हमारी शूदगी होती है घर की उसमें थोड़ा सा फराई करना है और चावल बनाने क्योंकि दाल मैंने चुड़ा के रखी है पहले और चावल फिर मेरे बन जाएंगे थोड़ी सी मुझे बनानी है रोटी क्योंकि हमारे जो पापा है जिनकी हमारे सासु जी वो मैंना करते हैं कि मैं चावल नहीं खाता बहुत कम खाता हूं तो इसलिए मैंने इस तरह से बनाया है ममें भी नहीं खाते हैं वो भी ऐसी फराई की वेचावल खाते हैं और दूसरी तरफ दाल और यहां बे मैं सास सास में करने लग पड़ी हूं दाल के तड़की की तयारी तो यहां बे मैंने जीरा मिर्ची और सावो धनिया मेथी लेकर के रखी है व्या मेर्ची ती और यह दाल तेल मैंने गर्ण करने के लिए रख दिया है आज सींपल चैने की दाल बनाई है और तड़का मैंने डाल दिया इसमें मैं भून लूंगी पहले सुखे मसाले और मसाले भूनने के बाद मैं मैंने डाल दिया इसमें प्याज थोड़ा सा मेरा शेयर करूंगी आज क्या आप भी करते हो कभी इस तरह से डाल के पानी से बनाते हो कभी करेबी मुझे बताना कौन-कौन बनाता है मैं बना लेती हूं और इससे डाल की जो हमारी गरेबी बनती है बहुत ही अच्छी बनती है थोड़ा सा मैंने डाल का पान डाला है जादा नह जल्दी जल्दी गल जाते हैं दाल के पानी के साथ और तेस्टी भी होता है और ग्रेवी भी हमारी दाल में बहुत अच्छी आती है तो यह लगा दिया हमने तड़का और अब आप लोग भी आ चाहिएगा हमारे साथ दीनर की तयारी है हमारा रेडी हो चुका है बस मुझे थोड़ी सी चपाती बनानी है दाल और चावल मेरे बक्के तयार हो चुके हैं इतने इनका कलर अभी आपको अच्छा नहीं लग रहा होगा बट यह बहुत ही टेस्टी और इनका जो रंग है बहुत ही अच्छा आया था यह दिखिए ही मारे है और मैं आचकी हूं कहांपे बखर लेकर के पर्शू चराने जंगल में जंगल में नहीं हूं अपने ही ठीक में हो बारबार बोलती हूं जंगल में ध्यान आता है तो सौरी माफ कीजिएगा और आचनी यहां से लकडियां भी ले जाऊंगी और वश्वी चराकत की ले जाऊंगी क्योंकि इनको आदत है जब तक इनको बाहर नहीं छोड़ते हैं तब तक यह पाणी पीते ही नहीं है हलाएंकि इनको घर में पहले पानी पिला करके आती हूँ बट अभी जब घर को ले जाओंगी तो ये बाणी के पास जाएंगे और खुद पीएंगे पानी ये इनकी बहुत बुरी आदत है आप सभी लोगों से मुझे कुछ बात करनी है मुझे किसी ने कमेंट किया था दो तिल लोगों ने शायद उनके कमेंट का मैं रिप्लाइज जरूर दोंगी और हाँ आप सबी लोगों का दिली की गहराईयों से बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much आप लोगों का आप लोगों ने मुझे इतना जादा सपोर्ट किया, इतना जादा जिसकी में उमीद भी नहीं कर सकती थी न वो मुझे आप लोगों से मिला आप लोग यह मैं सोचेगा कि आज कल मैं आपके comments का reply नहीं दे रहे हूं क्यूंकि आप लोगों को पता है मेरी तबियत खराब रहती है चादतर मैं बीमार रहती हूं और जिस time में ठीक रहती हूं उस time में आप लोगों की comments का जरूर reply करती हूं और फिर शाम की टाइम ऐसे होता है नगी मेरे साथ फोइश हुँ है थो फिर फोनीश जब तब जब सुदर रह तो अब सोच नहीं कौन सी बिमारी टपक के जाएगी होता ही है जब कोई इतना मतलब एकदम से भीमार हो जाता है तो ठीक होने के लिए उसको बहुत टाइम लगता है हमारे देखो अभी वन्शु को पंदरा दिन होने लगे वो भी अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ है मैं भी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई हूँ तो ऐसे मैं फिर मैं ठक जाती हूँ ना शाम को घर जाती हूँ तो ऐसे मन करता भी नहीं खाना भी नहीं खाना किसी को बनाना भी नहीं है बस ऐसे ही सो जाना है चूंकि पूरा दिन काम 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 ये करो भो करो पशों का करो जाएंगे तो दूसरे दिन तो गोशाला में जाएंगे ना इतने बड़े बड़े मोटे मोटे उसकी धेर लगे रहेंगे बिचारे कैसे सोएंगे पसु और हां पसु सोने से मुझे एक और याद आई हमारे सिस्टा रेक उन्होंने मुझे कॉमेंट किया था कि आपकी ना गा जबाए की सोने की जगह है और जो गड़े है वह बरसात के दिनों में डाल के रखे थे क्यों कि वह कच्ची है और जब आप उन गड़ों में कठा हो जाता है और मुझे वह उठाने की पिर आसानी रहती है फिर मैं वह आसानी से उठा लेते हूं ऐसा कुछ निया काय के वीडियो है वो अगर आप देखना चाहोगे तो मुझे कॉमेंट कर देना मैं लिंक वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी बहां से देख लेना अधरवाइस आप पिछे वाली कोई भी वीडियो है मेरी बहां पर देख लेना कि कैसे सोते हैं कैसे क्या करते हैं मैंने बहुत स यूट्यूब से कितना कमा लिया है कितने पैसे कमा लिया अपनी यूट्यूब से और आपने चैनल कब स्टार्ट किया था तो मैं बताती हूं आपको आज कि मैंने कितना कमा लिया यूट्यूब से और मैंने अपना यूट्यूब चैनल कब स्टार्ट किया था तो सबसे यूट्यूब पे आए हुए और यूट्यूब से मैंने क्या कमाया है कितना कमा लिया है मैंने यूट्यूब के पैसों से क्या खरीदा है ऐसे कुछ कुछ का था उन्हें कि मैंने यूट्यूब के पैसों से क्या खरीदा मैंने यूट्यूब के पैसों से कुछ भी नहीं अगर हो सके तो जादा से जादा शेयर कीजिएगा ताकि मैं कुछ कर सकूं आगे बढ़ सकूं आप लोगों के साथ से आप लोगों का सपोर्ट मुझे मिलता है ऐसी बात नहीं आप करते हो फुल सपोर्ट इसके लिए आपका दिल के गहराईयों से बहुत बहुत धन्यवाद मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी तब तक के लिए चैप आप